तो आज मैं आप लोग को बहुत ही आसान और न्यू तरीके से mutton curry की रेसिपी बना के दिखाने वाली हूँ फ्रेंड। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो आइए देख लेते हैं कि इसे कैसे बनाते हैं। तो टेस्टी mutton curry को बनाने के लिए ना यहाँ पर हमने एक केजी mutton ले लिए हैं। इसे हमने अच्छे से धो के साफ़ कर लिए हैं। तो mutton का जो क्वांटिटी है ना, आप अपने ज़रूरत के अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हो। तो अब हम इसके लिए मसाला का घोल बना लेते हैं। तो एक छोटा सा कटोरी में हम डेढ़ चम्मच ले लेंगे जीरा पाउडर और आधा चम्मच ले लेंगे काली मिर्च का पाउडर, जिसे ब्लैक पेपर बोलते हैं। तो जो घर का रेगुलर चम्मच होता है ना फ्रेंड, उसी के माप में हम सारे मेजरमेंट ले रहे हैं। अब हम इसमें डालेंगे एक चम्मच लाल मिर्च का पाउडर। तीखा जो है ना आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हो। और एक चम्मच कलर के लिए डालेंगे कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर। और इसमें हम थोड़ा सा डालेंगे पानी और पानी के साथ अच्छे से सारे सूखे मसाले को हम मिक्स कर लेंगे। तो ये लीजिए, mutton के लिए हमारा मसाला का घोल बनके तैयार है। तो अब हम इसे 10 मिनट के लिए रेस्ट पे रखते हैं। तो अब हम कढ़ाई में डालेंगे दो बड़े चम्मच सरसों के तेल और तेल को अच्छे से गर्म होने देंगे। तो आप जब भी mutton या फिर चिकन बनाना फ्रेंड, तो आप सरसों का तेल में ही बनाइएगा, उससे इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। तो ये देखिए, तेल गर्म हो गया। तो अब हम इसमें प्याज डालेंगे। तो चार बड़े साइज़ के प्याज को हमने पतला पतला स्लाइस में काट लिए हैं। अब हम प्याज को चलाते हुए अच्छे से सॉफ्ट होने तक भून लेंगे। तो प्याज सॉफ्ट होके अच्छे से भुना गया है। तो अब हम इसमें कुछ खड़े मसाले डालेंगे। तो खड़े मसाले में इसमें हम एक बड़ा सा तेज़पत्ते को तोड़ के डालेंगे, एक छोटा सा डालेंगे जावित्री का फूल, तीन लौंग, दो दालचीनी का टुकड़ा और चार छोटी इलायची जिसका हमने मुंह खोल लिए हैं। अगर आपके पास बड़ा इलायची है ना तो आप यहाँ पर एक बड़ा इलायची भी डाल सकते हो। इसके बाद दो बड़े चम्मच अदरक और लहसुन का पेस्ट डालेंगे। अब हम अदरक लहसुन और खड़े मसाले के साथ जो है ना मसाले को चलाते हुए दो से तीन मिनट के लिए भूनेंगे ताकि अदरक लहसुन का जो कच्चापन है वो ख़त्म हो जाए और खड़े मसाला का फ्लेवर तेल में आ जाए। इसके बाद इसमें हम mutton को डाल देंगे और mutton को हम अदरक लहसुन और तेल प्याज के साथ चलाते हुए तीन से चार मिनट के लिए भून लेंगे। इसके बाद इसमें हम टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालेंगे और नमक के साथ हम mutton को अच्छे से मिक्स करेंगे। इसके बाद जो है ना इसे हम मीडियम फ्लेम में ढक के चार से पाँच मिनट के लिए पकाएंगे ताकि mutton का जो पानी है ना वो जैसे निकल जाए। तो इस तरह से mutton में नमक को डाल के mutton को ढकने से ना फ्रेंड mutton में जो एक्स्ट्रा पानी रहता है वो निकल जाता है। तो mutton का पानी को निकालना बहुत ज़रूरी है, इसमें एक अजब सा स्मेल आता है। अगर पानी को आप पूरी तरह से निकाल दीजिएगा ना तो mutton खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी बनेगा। तो चलिए फ्रेंड चार मिनट के बाद मिलते हैं। तो mutton को ढके हुए लगभग हमें पाँच मिनट हुआ है और देख सकते हो फ्रेंड आप लोग mutton ने कितना सारा पानी छोड़ दिया है। तो अब हम mutton का जो पानी है ना उसे सुखाते हुए mutton को भुनाई करेंगे।
तो mutton को भुने हुए हमें तीन मिनट हुआ है और mutton का पानी जो है ना पूरी तरह से सूख चुका है और देख सकते हो आप लोग mutton का कलर भी चेंज हो गया है। तो अब हम इसमें जो सूखे मसाला का घोल बना के रखे थे ना, उसे डाल देंगे। तो कटोरी में थोड़ा सा मसाला रह गया फ्रेंड तो इसमें हम थोड़ा सा पानी मिला के डालेंगे। अब हम इसमें डालेंगे एक चम्मच हल्दी पाउडर। अब इन सारे मसाले के साथ जो है ना mutton को हम ढक ढक के पाँच से छः मिनट तक भुनाई करेंगे। तो इसे हम मीडियम टू हाई फ्लेम में भुनाई करेंगे फ्रेंड। और mutton को आप जितना अच्छे से भुनाई कीजिएगा ना, इसका टेस्ट और फ्लेवर उतना ही उभर के आएगा।
तो mutton को ढक ढक के सात से आठ मिनट तक भून लिए हैं और mutton जो है ना हमारा बहुत ही अच्छे से भुना गया है। आप चाहे तो आप ये भुने हुए mutton को भी खा सकते हो। तो अब हम इसमें ग्रेवी के लिए डालेंगे तीन गिलास के करीब गर्म पानी। तो पानी का क्वांटिटी थोड़ा सा ज़्यादा ही डाल रहे हैं फ्रेंड, क्योंकि mutton को जो है ना सॉफ्ट होने में थोड़ा सा टाइम लगता है। आप चाहे ना तो आप इसे कुकर में भी बना सकते हो। तो ग्रेवी के साथ अच्छे से mutton और मसाले को मिक्स कर लेंगे। इसके बाद ना इसमें हम डालेंगे दो से तीन हरी मिर्च। तो आप इसमें हरी मिर्च ज़रूर डालिएगा फ्रेंड, इससे इसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। इसके बाद गैस का फ्लेम को मीडियम टू लो में रखेंगे और mutton को सॉफ्ट होने तक ना इसे हम 25 से 30 मिनट तक ढक के पकाएँगे। तो mutton को ढक के पका हुए हमें 30 मिनट हो गया है और mutton जो है ना हमारा बहुत ही अच्छे से सॉफ्ट हो गया है। ये देखिए तो ग्रेवी अभी आपको थोड़ा सा पतला लग रहा होगा, जैसे ये हल्का ठंडा हो जाएगा ना ग्रेवी गाढ़ा हो जाएगा। तो ग्रेवी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग पतला या फिर गाढ़ा रख सकते हो, आपको जैसे मन करे। तो अब हम इसमें डालेंगे आधे छोटे चम्मच मीट मसाला और मीट मसाले के साथ mutton curry को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे ना हम खुला में दो मिनट तक पकाएँगे ताकि मीट मसाला का फ्लेवर अच्छे से mutton curry में आ जाए। तो दो मिनट हो गया फ्रेंड, तो अब हम गैस का फ्लेम को ऑफ करके इसे हल्का सा ठंडा कर लिए हैं। तो ये लीजिए, बहुत ही टेस्टी आसान से हमारे mutton curry बनके तैयार है। तो मेरी इस तरह से ना एक बार आप इसे बना के ज़रूर ट्राई कीजिएगा फ्रेंड। ये खाने में इतना ज़्यादा टेस्टी लगता है ना कि मेरी इस तरह से एक बार आप mutton curry बना के खा लिए ना तो आप जितना तरीके से mutton curry बनाना जानते हो ना, सारे तरीके इसके सामने फीका लगेगा। तो ये mutton curry की आसान सी रेसिपी आप लोग को कैसा लगा फ्रेंड, प्लीज़ हमें कमेंट पे बताना ना भूले। अच्छा लगे ना तो वीडियो को एक लाइक करके ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और इसी तरह की टेस्टी टेस्टी रेसिपी देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा के ऑल ज़रूर कर लीजिएगा ताकि मेरे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच जाए। तो वीडियो के एंड तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। फिलहाल के लिए बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।